Python series की इस वीडियो में हम 12 मोस्ट useful string methods को देखेंगे। जब भी हम Python लैंग्वेज को यूज़ करते हुए टेक्स्ट डेटा पर काम करते हैं तो मैक्सिमम केसेस में हम यही 12 मेथड्स को यूज़ कर रहे होते हैं। इस वीडियो में मैं वन बाय वन तमाम मेथड्स को इंट्रोड्यूस करवाऊंगा, उनका सिंटैक्स पहले आपको बताऊंगा एंड देन हम इसको यूज़ क्यों करते हैं और इसके बाद मैं आपको इसकी एक वर्किंग एग्जांपल शो करवाऊंगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले मेथड से, जो कि है अपर। इस मेथड का काम ये होता है कि ये तमाम करेक्टर्स जो कि एक string के अंदर अवेलेबल हैं उन सब को अपर केस में कन्वर्ट कर देता है। फॉर एग्जांपल हम कोड की तरफ चलते हैं तो कोड में सबसे फर्स्ट लाइन में मैंने एक वेरिएबल डिफाइन किया है टेक्स्ट, और टेक्स्ट के अंदर एक हेलो वर्ल्ड के नाम से सेव करवा दिए एक लाइन या एक टेक्स्ट, ठीक है। और उसके बाद मैंने एक सेकंड वेरिएबल ले लिया है अपर अंडरस्कोर टेक्स्ट, जिसके अंदर मैं सेव करवाना चाह रहा हूँ एक जो न्यू टेक्स्ट मैं जनरेट करूँगा और वो टेक्स्ट कंप्लीटली अपर केस में कन्वर्ट हो चुका होगा। तो इसके लिए टेक्स्ट जो कि हमारा फर्स्ट वेरिएबल था डॉट डॉट जैसे ही आप पुट करेंगे और उसके बाद लिखेंगे U double P E R and then इनकी ब्रैकेट्स को स्टार्ट करने के बाद इसको क्लोज करेंगे और उसके बाद इसको जैसे ही आप प्रिंट करवाएंगे तो आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास हेलो वर्ल्ड था जो कि स्मॉल लेटर्स में आपको नज़र आ रहा है लोअर केसेस में, वो अपर केसेस में उसकी आउटपुट शो हो रही है। अब हम देखते हैं दूसरे string के मेथड को। तो जो दूसरा string का मेथड है वो भी बिल्कुल अपर केस में कन्वर्जन की तरह का ही है। इस केस में मगर हम ये करेंगे कि जितने भी करेक्टर्स हैं उनको लोअर केस में कन्वर्ट कर देंगे। तो कोड की तरफ चलते हैं। अगेन मैंने एक टेक्स्ट को डिफाइन किया एक वेरिएबल में, और वो क्या है आप देख सकते हैं कि हेलो वर्ल्ड है, और हेलो वर्ल्ड में जितने भी हमारे पास करेक्टर्स शो हो रहे हैं वो सब के सब अपर केसेस में शो हो रहे हैं। और अब मैं इसको लोअर केसेस में कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ तो यही टेक्स्ट के वेरिएबल को डॉट एंड देन लोअर का मेथड कॉल करूँगा, और लोअर मेथड कॉल करने के बाद इसको मैं सेव करवा देता हूँ लोअर अंडरस्कोर टेक्स्ट में। और इसको जैसे ही आप प्रिंट आउट करवाएंगे तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितना भी जो करेक्टर्स थे वो चेंज हो चुके हैं लोअर केस में। इसी तरह जो हमारे पास एक थर्ड मेथड है string का, उसमें आप देखेंगे कि str.strip के नाम से है, ठीक है। string में कोई भी आप वेरिएबल पास कर सकते हैं और डॉट स्ट्रिप लगाएंगे तो मेथड कॉल हो जाएगा। अब इस मेथड का काम ये होता है कि अगर आपके पास कोई भी एक टेक्स्ट और एक string है और उसमें स्टार्टिंग में आपको कुछ स्पेसेस शो हो रही हैं और उसके बाद इसी तरीके से आप इस ऑब्जर्व करेंगे अगर तो लास्ट में भी कुछ स्पेसेस शो हो रही हैं, तो ये जो ब्लैंक स्पेसेस या वाइट स्पेसेस हैं लीडिंग एंड ट्रेलिंग दोनों साइड से इसको रिमूव कर देगा। तो इसके लिए हम simple string S T जो कि कोई भी आपका टेक्स्ट कुछ भी हो सकता है, डॉट स्ट्रिप को कॉल करेंगे। और अब आप जैसे कोड में देखते हैं कि सबसे पहले में मैंने अगेन एक टेक्स्ट जो कि डबल कोटेशन में लिखा हुआ है और इसमें आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि हमारे पास ब्लैंक स्पेसेस भी हैं या वाइट स्पेसेस हैं। और उसके बाद आ, मैं इसमें से स्पेसेस को रिमूव करना चाह रहा हूँ तो stripped underscore text is equal to text जो भी आपका है और उसके ऊपर मैंने मेथड को कॉल कर दिया। इससे क्या होगा और इसको मैं प्रिंट करवाता हूँ। प्रिंट करवाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें जस्ट ये जो हमारे पास करेक्टर्स हैं वही शो हो रहे हैं, इसमें से वाइट स्पेसेस रिमूव हो चुकी हैं। अब हम फोर्थ string का मेथड देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड है और मोस्टली काफ़ी ज़्यादा स्नैरियोज में हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं। तो इस मेथड को कहते हैं string डॉट रिप्लेस और ये दो पैरामीटर्स लेता है। फर्स्ट पैरामीटर में जिस टेक्स्ट को आपने चेंज करना हो वो, और जिस टेक्स्ट के साथ चेंज करना हो जो कि न्यू टेक्स्ट है वो हम ऐड करते हैं। तो ये दो पैरामीटर्स लेता है। तो इसमें आ, ये काफ़ी ज़्यादा ऑकरेंस पे हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं। तो हम इसका कोड की तरफ चलते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे फर्स्ट लाइन में मैंने एक टेक्स्ट डिफाइन किया है, अगेन हेलो वर्ल्ड का टेक्स्ट है। इसमें मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे पास वर्ड है W R L D word, इसको चेंज कर दिया जाए देयर के साथ, तो हेलो देयर आ जाए, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, टेक्स्ट डॉट रिप्लेस का जो मेथड है उसको कॉल करूँगा एंड then parenthesis में सबसे पहले मैं न्यू जो ओल्ड है हमारे पास वर्ड जिसको मैं चेंज करना चाह रहा हूँ, एंड then there जो कि मैं जिस चीज़ के साथ चेंज करना चाह रहा हूँ, जिस टेक्स्ट के साथ चेंज करना चाह रहा हूँ, तो वर्ड देयर आ गया। और इसको जब मैं शो करवाता हूँ तो अब आप देख सकते हैं कि जो मेरे पास न्यू टेक्स्ट जनरेट हुआ है वो है हेलो देयर, ना कि हेलो वर्ल्ड। तो इस तरीके से आप काफ़ी ज़्यादा सिनेरियोज में इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम string के फिफ्थ मेथड की तरफ चलते हैं। आ, ये मेथड भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा जो सिनेरियोज में हम यूज़ कर रहे होते हैं। इसमें क्या है कि हमारे पास आ, जब भी कोई एक string आती है तो हम कोई भी एक सेपरेटर को देखते हुए इसको डिफरेंट लिस्ट ऑफ सब string में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ये स्प्लिट कर सकते हैं। तो मेथड का जो नाम है वो है string डॉट स्प्लिट और इसमें हम एक सेपरेटर डिफाइन करते हैं। तो सेपरेटर सिंपली कुछ भी हो सकता है, जैसे हम एक कॉमा को देख के कर रहे हों, वाइट स्पेसेस के बेस पे कर रहे हों, और डिफरेंट सेपरेटर्स को यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसका कोड देखते हैं। कोड के लिए सबसे पहले आप देखें हमें एक टेक्स्ट को डिफाइन किया है हेलो वर्ल्ड के नाम से, और उसके बाद words is equal to text dot split. और इसको अगर आप पैरेंथेसिस में देखेंगे तो मैंने एक दरमियान में डबल कोटेशंस के दरमियान में एक स्पेस को पास किया हुआ है जो कि मेरे पास वाइट स्पेस है। तो जैसे ही मैं इसको रन करूँगा और प्रिंट करवाऊँगा अपना जो वर्ड्स को, तो आप देखेंगे कि ये आपको एक लिस्ट पास करेगा। तो ये आप ये लिस्ट के अंदर हेलो एंड देन वर्ड आपके पास आ गया है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ स्पेस की जगह कोमा लिख देते हैं देन आपके पास एक ही string आई है, इसको substrings में इसने चेंज नहीं किया। एंड देन अगर मेरे पास ये सेंटेंस इस तरीके से आता लाइक एच ई के बाद ही ओ एंड इस तरीके से मैं लिखता, तब ये आपको इस तरीके से पास कर देता है। तीन आपको substrings पास करता है इस लिस्ट में। अब हम string के सिक्स मेथड की तरफ चलते हैं, जो कि है str.join, और इसके अंदर आइट्रेबल हम पास करते हैं। आइट्रेबल क्या हो सकते हैं? फॉर एग्जांपल आपके पास लिस्ट हो सकते हैं जिसके अंदर मल्टीपल एलिमेंट्स हैं, ट्रिपल्स हो सकती हैं, डिक्शनरीज हो सकती हैं, तो ये आपके पास डिफरेंट आइट्रे आइट्रेबल्स हैं। तो अब हम इसको कोड देखते हैं। तो इसके लिए आप सबसे पहले देख सकते हैं कि मैंने एक लिस्ट बनाई है जिसमें और इसको वर्ड्स वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लिया है, तो हेलो एंड देन वर्ड। अब इन दोनों को अगर मैं ज्वाइन करना चाहता हूँ, इन आइट्रेबल्स में से दोनों को ज्वाइन करना चाहूँ, और तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आ, मैं डिफाइन करूँगा कि सेपरेटर मैंने क्या रखा हुआ था एंड देन डॉट और उसके बाद ज्वाइन कर दूंगा, और ज्वाइन में ये वाली जो लिस्ट है मैं इसको पास कर दूंगा जो कि वर्ड्स की लिस्ट है। फॉर एग्जांपल अब मैं इसको रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हेलो एंड वर्ड पास हो रहा है। इसी तरीके से आप इसके अंदर आइट्रेबल्स के अंदर जो आपके पास सेपरेटर है उसको चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसकी जगह कोमा करता हूँ तो आप, आप देखेंगे कि आउटपुट में मुझे ये कोमा के साथ दोनों substrings सेपरेट आपको ज्वाइन मिलेंगी। और अगर मैं चाहता हूँ कि ये दोनों वर्ड्स जो हैं ये इकट्ठे ही नज़र आएँ, इनको सेपरेट ना किया जाए, तो ये आप इसको सिंपल जो कि आपने वाइट स्पेस दी थी उसको ख़त्म कर दें, तो ये आपका सेपरेट नज़र नहीं आएंगे। अब हम सेवन्थ मेथड की तरफ चलते हैं। सेवन मेथड लाइक एक चेक स्टेटमेंट की तरह है। तो चेक ये है कि फॉर एग्जांपल आप ये चाह रहे हैं कि कोई स्पेसिफिक जो हमारे पास प्रीफिक्स या कोई भी करेक्टर या कोई भी चीज़ इस तरह की string से पहले या उस टेक्स्ट से पहले अपीयर हो रही है कि नहीं, अगर ये चेक उसमें आप लगाना चाहते हैं तो आपके पास जो मेथड अवेलेबल है वो है स्ट्रिंग डॉट स्टार्ट्स विद के नाम से, एंड देन आप प्रीफिक्स को डिफाइन करते हैं। तो इसका कोड हम देखते हैं। कोड में सबसे पहले मेरे पास जो लाइन है वो टेक्स्ट है वो है हेलो वर्ल्ड के नाम से, और एक वेरिएबल मैं स्टोर करवा रहा हूँ स्टार्ट्स विद हेलो, और मैं चेक करना चाह रहा हूँ कि ये जो मेरे पास टेक्स्ट था क्या ये हेलो से स्टार्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो आप टेक्स्ट जो कि String and dot starts with और उसके बाद जो भी आप प्रीफिक्स चेक करना चाह रहे हैं, मैं हेलो को चेक करना चाह रहा हूँ तो ये आपको बता देगा। आप कुछ और चेक करना चाह रहे हैं, वर्ड को चेक करना चाह रहे हैं तो तब भी आपको ये बता देगा। तो इस केस में ये आपको जो आउटपुट प्रोवाइड करेगा वो आपको ट्रू एंड फॉल्स में प्रोवाइड करेगा, क्योंकि हम एक चेक इसके ऊपर लगा के देख रहे हैं। इस तरीके से फिर मैं इसको वर्ड लिख देता हूँ और अब मैं चेक करता हूँ तो ये आपको फॉल्स प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि इसका प्रीफिक्स जो है वो वर्ड नहीं है, ये इसका सफिक्स है। इसी तरीके से अगर हम इसके थर्ड मेथड की तरफ चलें तो अगेन आपने प्रीफिक्स की तरह अगर ये सफिक्स को चेक करना है तब आप क्या करेंगे, सेम टू सेम जैसे आप स्टार्ट्स विद लिख रहे होते हैं, स्टार्ट्स विद की जगह आप कर देंगे एंड्स विद के साथ। तो ends with same to same code, text is equal to hello world जो कि मैंने एक डिफाइन किया है। उसके बाद मैं एक वेरिएबल स्टोर करवा रहा हूँ एंड्स विद के, एंड्स विद वर्ड, तो टेक्स्ट डॉट एंड विद और ये वर्ड मैं पास कर रहा हूँ। तो अगेन आप जब इसको प्रिंट आउट करवाएंगे तो ये आपको ट्रू पास करेगा, क्योंकि ये जो इसका सफिक्स है वो वर्ड शो हो रहा है। तो अब हम string के नाइन्थ मेथड की तरफ चलते हैं जो कि है फाइंड का मेथड। इसमें यह है कि हमारे पास जब एक कंप्लीट टेक्स्ट अवेलेबल होता है, लाइक पैराग्राफ्स अवेलेबल हैं या कोई डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है और इसमें से हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं लोकेशन या इंडेक्स ऑफ the substring या जिसको हम फाइंड आउट करना चाह रहे हैं, तो उस सूरत में हम यूज़ करेंगे string dot find and then sub string को पास कर देंगे। आ, तो हम कोड में चलते हैं। कोड में जाने के बाद आप देखेंगे कि सबसे पहले मैंने अगेन टेक्स्ट की जगह हेलो वर्ड को लिखा है। आ, ये मेरे पास एक कंप्लीट टेक्स्ट अवेलेबल है। आ, इसके बाद मैं टेक्स्ट डॉट फाइंड करूंगा और इसमें से मैं फाइंड आउट क्या करना चाह रहा हूँ कि मेरे पास जो वर्ड है, ठीक है, वर्ड को मैं फाइंड आउट करूंगा तो मुझे ये जो सबसे पहले इस लोकेशन में मिलेगा वो मुझे पास कर देगा। तो ये अब हम देखते हैं इसका इंडेक्स क्या बनता है। तो इसने मुझे सिक्स पास किया, तो ये सिक्स इंडेक्स बना। फॉर एग्जांपल हमारे पास, हम Python को यूज़ कर रहे हैं तो हमारे पास जो इंडेक्सिंग है वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है। तो अगर आप काउंट करना स्टार्ट करें तो एच ज़ीरो लोकेशन पे है, then one two three four and five जो है वो वाइट स्पेस का है और डब्ल्यू से स्टार्ट हो रहा है जो कि सिक्स इंडेक्स है। तो ये सिक्स इंडेक्स से आपको लोकेशन इसकी मिली है वर्ड की। तो फॉर एग्जांपल आप अगर कहते हैं कि आपके पास डब्ल्यू आर एल डी एक और बार वर्ड लिखा हुआ है, इस बार भी अगर आप चेक करेंगे तो आपको सिक्स इंडेक्स ही मिलेगा, जो कि आप अगेन ये चेक कर सकते हैं, सिक्स इंडेक्स ही मिलेगा। तो ये सबसे जो लोएस्ट इंडेक्स है वो प्रोवाइड आपको कर देता है। अब हम string के जो टेंथ मेथड की तरफ चलते हैं, इसमें ये भी अगेन एक चेक है, और ये चेक क्या है कि string अगर आपको टेक्स्ट पास किया गया हो, जो कि हम बाज़ औक़ात काफ़ी अगर वेबसाइट्स वगैरह बना रहे हैं या कोई भी इस तरह की चीज़ बना रहे हैं, मोबाइल ऐप बना रहे हैं और उसके अंदर यूज़र ने फॉर्म के अंदर फिल किया है, अब वो जो वो जो फिल कर रहा है वो हम एज ए डिजिट उसको नहीं ले रहे होते, बाज़ औक़ात उसको हम एज string ले रहे होते हैं। और अब string के अंदर क्या उसने डिजिट्स ही लिखे हैं या नहीं लिखे उसको चेक करना हो तो हम उसके लिए string डॉट इज डिजिट का मेथड को कॉल करते हैं। तो इसको आप चेक करें, फॉर एग्जांपल एक नंबर है, अब इस टाइप ये जो नंबर है वो डबल कोटेशन में आ रहा है और उसके अंदर वन टू थ्री ही लिखा है, आ, मगर ये एग्जैक्टली अगर हम इसकी टाइप को चेक करेंगे तो ये नंबर नहीं होगा, ये आपके पास string ही आ रही होगी, ठीक है, क्योंकि ये डबल कोटेशन में है। मगर अब इसके अंदर भी अगर आपने ये चेक करना है क्या ये string के अंदर जो प्रोवाइड किया गया है ये डिजिट्स ही हैं या नहीं है, तो इसको चेक करने के लिए आप आ, जो भी आपके पास नंबर था डॉट इज डिजिट को पास करेंगे और उसके बाद आप इस मेथड को चेक करें एंड प्रिंट करवाएं तो ये आपको ट्रू एंड फॉल्स में प्रोवाइड कर देगा। फॉर एग्जांपल अगर वन टू थ्री के बाद मैं ए लिख देता हूँ और उसके बाद दोबारा से मैं इसको चेक करता हूँ तो आपको ये फॉल्स पास करेगा। इसी तरीके से अगर आपको मैं और भी अगर बताना चाहूँ, उससे ये होगा कि वीडियो लंबी हो जाएगी, तो मैं जस्ट आपको इसको इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ कि आपके पास काफ़ी ज़्यादा और सिनेरियोज अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल आप नंबर के बाद इज़ लिखेंगे तो आपको ये एक लिस्ट प्रोवाइड कर देगा कि अगर आप अल्फ़ा न्यूमेरिक चेक करना चाह रहे हो, आस्की चेक करना चाह रहे हो, डेसिमल, डिजिट्स, आइडेंटिफाइड, लोअर, प्रिंटेबल्स और इस तरीके से आपके पास काफ़ी ज़्यादा जो मेथड्स हैं वो अवेलेबल और भी हैं। तो आप इससे एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको क्या चाहिए होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं अल्फ़ा न्यूमेरिक करता हूँ और अब दोबारा से इसको चेक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि आपको ये न्यूमेरिक वैल्यू और ये अल्फ़ा की वैल्यूज़ मिल गई हैं, तो इस वजह से ये आपको ट्रू शो करवा रहा है। string का इलेवेंथ मेथड जो है इसमें क्या करते हैं कि string को अगर आप उसमें केसेस अगर लोअर केस है उसको अपर में चेंज कर दें और अपर केस को लोअर में चेंज कर दें तो इसके लिए जो मेथड यूज़ होता है उसको स्वैप केस कहा जाता है। तो स्वैप केस के लिए आप इसको देखें, टेक्स्ट है हमारे पास AiHints और ए आई इसमें ए कैपिटल है, आई स्मॉल है एंड देन एच कैपिटल में है, ठीक है। आ, अब मैं ये चाहता हूँ कि जो ए है वो स्मॉल में आ जाए एंड लोअर केस में आ जाए और एच इसी तरह आई जो है जो कि पहले लोअर केस में था वो अपर केस में कन्वर्ट हो जाए। तो इस केस के लिए सबसे पहले मैं टेक्स्ट जो भी हमने एक बनाया टेक्स्ट और उसको स्वैप केस मेथड को कॉल करता हूँ। तो डॉट स्वैप केस करेंगे एंड देन इसको प्रिंट आउट करवाएँगे तो आप देख सकते हैं कि जो हमारे पास ए पहले लोअर केस में था और एच हमारे पास अगेन जो है वो लोअर केस में कन्वर्ट हो गया और पहले ये दोनों चीज़ें अपर केस में अवेलेबल थी और बाकी जो हमारे पास आई एन टी एस थे वो भी अगेन अपर केस में चले गए हैं, जो कि पहले लोअर केस में थे। अब हम अपना ट्वेल्थ और लास्ट मेथड देखते हैं जो कि है जी फिल मेथड ठीक है तो इसमें इस string के इस मेथड में हम देखते हैं कि हम अगर पैडिंग करना चाह रहे हैं कि हम एक स्पेसिफिक लेंथ डिफाइन कर दें और टेक्स्ट की एक साइड पर जो कि लेफ़्ट साइड है जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ हम ज़ीरोज़ ऐड करना चाह रहे हैं। तो इसके लिए हम जी फिल लिखते हैं। तो इसको आप चेक करें कि फॉर एग्जांपल आप, हमने एक टेक्स्ट डिफाइन किया हुआ है AiHints के नाम से जिसके अंदर टोटल अगर करेक्टर्स देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सेवन करेक्टर्स हैं। और अब मैं ये चाहता हूँ कि ट्वेंटी की पैडिंग कर लूँ, ठीक है? तो सेवन और उसके बाद थर्टीन ज़ीरोज ऐड हो जाएं इसकी लेफ़्ट साइड पर। तो इसके लिए मैं आ, क्या करूँगा कि ट्वेंटी लिखूँगा और text dot z fill like A I hints dot z fill और उसमें पेरेंथेसिस में मैं पास कर दूंगा ट्वेंटी। तो आप जैसे ही इसको प्रिंट आउट करवाएंगे तो आप इसको काउंट करेंगे तो ये थर्टीन ज़ीरोज़ इसने ऐड कर दिए हैं AiHints की लेफ़्ट साइड पे। तो इस तरीके से आप इन डिफरेंट जो string के मेथड्स हैं उनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं डेली प्रोग्रामिंग की रूटीन्स में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आप इस ट्यूटोरियल के स्टाइल को कुछ चेंज करवाना चाहते हैं तो इसको कमेंट्स में लाजमी बताइएगा, हम इसको अपडेट करने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया।